हेलो एवरीवन, मैं हूं ASHWANI SHARMA और हम कर रहे हैं स्टील स्ट्रक्चर्स। तो देखिए भाई, स्टील स्ट्रक्चर्स में नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, देखिए, determine the maximum load that can be resisted by the bracket shown in figure by a fillet weld. तो एक फिलेट वेल्ड दिया हुआ है, आपसे पूछा है कि मैक्सिमम लोड कितना रेजिस्ट कर सकता है ये, ठीक है। If the size, uh, weld size is, uh, six M M और शॉप वेल्डेड आपका कनेक्शन है, तो आपको क्या दिया हुआ है भाई, साइज ऑफ वेल्ड दे दिया और आपसे ये पूछ लिया कि ये कितना मैक्सिमम लोड यहाँ पे बियर कर सकता है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, कुछ भी इसमें दिक्कत नहीं आनी चाहिए। कैसे करेंगे कि इसका, अ, रिजल्टेंट कितना आ रहा है मैक्सिमम वो निकालेंगे और उसको इक्वेट कर देंगे हम मैक्सिमम एफ एस की वैल्यू से। वहाँ से सारी चीज़ें हमारी, अ, जो एफ आर आएगा इन टर्म्स ऑफ पी आएगा उसको इक्वेट कर देंगे एफ एस से। बट एक चीज़ और फिर से यहाँ पे क्या है हमारा अनसिमेट्रिक है, तीन साइड पे वेल्डेड है ये सेक्शन, इसकी वजह से अब यहाँ पे थोड़ी सी कैलकुलेशन बढ़ जाएंगी, जिसके लिए हमने ये क्वेश्चन किया है अभी। तो बेसिकली लास्ट में साइज ऑफ वेल्ड निकालना था, इसमें मैक्सिमम लोड निकालना है कि कितना कैलकुलेट करना है हमें। तो धीरे धीरे करते चलेंगे स्टेप बाय स्टेप। अब वैल्यूज गिवन क्या क्या है भाई, पहले तो वो लिख लेते हैं। प्रोसीजर हमें बिल्कुल क्लियर है। और कैसा है ये केस, किसका है ये, इन प्लेन इसेंट्रिसिटी का, तो ट्विस्टिंग मोमेंट आएगा तो वो कैलकुलेट करेंगे उसके अकॉर्डिंगली। तो साइज ऑफ वेल्ड दिया हुआ है, इसके अलावा और कुछ नहीं है। साइज हमें दिया हुआ है सिक्स एम एम, ठीक है। और पी हमें कैलकुलेट करना है, इसेंट्रिसिटी भी हमें नहीं पता, ये डायमेंशंस दी हुई हैं, इसेंट्रिसिटी हमें टोटल नहीं पता, उसके लिए हमें सीजी की ज़रूरत पड़ेगी। तो सीजी की ज़रूरत पड़ेगी तो सीजी कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। कैलकुलेट कैसे करेंगे इसको अब थोड़ा यहाँ पे ड्रॉ कर लेते हैं, एनलार्ज्ड भी हो जाएगा इसका ये, ठीक है भाई। तो यहाँ पे अब हम बात करेंगे इसकी सिमेट्री की। तो इस एक्सिस के अबाउट, यहाँ पे इस एक्सिस के अबाउट तो क्या है, सिमेट्रिक है, ऊपर भी एल सेक्शन नीचे भी एल सेक्शन। अगर मैं इसको इसके ऊपर रखूंगा तो मिरर इमेज बनेगी। तो ये इस एक्सिस के अबाउट, मतलब एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट तो सिमेट्रिक है। तो यहाँ पर तो मुझे पता है कि ये हमारा कहाँ पे मिलेगा हमें, 320 डिवाइड बाय 2 पे हमें ये पॉइंट मिलेगा, 320 डिवाइड बाय 2। तो अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो ये कितना हो जाएगा, 320 डिवाइड बाय 2 कितना होगा, 300, 600, 160।
ठीक है, 160 एम एम हमारा ये आ गया डिस्टेंस, क्योंकि इसके अबाउट ये सिमेट्रिक थी। अगर इसके अबाउट भी सिमेट्रिक होती तो ये मैं डायरेक्टली यहाँ पे पॉइंट इसके सेंटर पे कैलकुलेट कर लेता, बट यहाँ पे इस एक्सिस के, मतलब इस पर्टिकुलर एक्सिस के अबाउट, मतलब वाई वाई एक्सिस के अबाउट ये सिमेट्रिक नहीं है। सिमेट्रिक नहीं है तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे कैलकुलेट करेंगे कि ये एक्सिस यहाँ से कितनी दूरी पे है या इधर से कितनी दूरी पे है, कहीं से भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो बेंचमार्क मैं यहाँ पे मान लेता हूँ इस एक्सिस को, ये हमारी बेंचमार्क हो जाएगी, रेफरेंस पॉइंट हो जाएगा हमारा। ये क्या है हमारा रेफरेंस, यहाँ से सारी की सारी मेजरमेंट्स ली जाएंगी। ठीक है, सभी मेजरमेंट्स मैं इस एक्सिस से लूँगा भाई। ठीक है, तो अब कैसे निकालते हैं C G, X one Y one, A one X one, A A two X two, इस तरह से कैलकुलेट करते हैं। अगर एक्स में निकालनी हो तो, बट अब मुझे किस में चाहिए ये वाई में, वाई एक्स का तो खैर देखते हैं ये कितना था, 160 एम एम। तो बेसिकली मुझे ये डिस्टेंस कैलकुलेट करना है। सपोज ये हमारा हो गया एक्स बार, ये चीज़ क्लियर। तो ये एक्स बार डिस्टेंस यहाँ से कितनी दूरी पे है वो मुझे कैलकुलेट करना है। तो कैसे कैलकुलेट किया जाता है भाई, कैलकुलेटिंग सी जी, या फिर आप यहाँ पे लिख लीजिए calculating X bar, calculating X bar. तो एक्स बार कैसे कैलकुलेट करेंगे, A one X one plus A two X two plus A three X three upon A one plus A two plus A three, यही होगा। अब यहाँ पे ये क्या है हमारा नंबर वन सेक्शन, और ये है सपोज टू, और ये है हमारा सपोज थ्री। तो इनके अकॉर्डिंगली यहाँ पे नंबर हम कर देंगे। अब A one X two, A one क्या आएगा यहाँ पे, इसका एरिया आएगा ए वन का। तो ये एरिया हमें कितना दिया हुआ है, मतलब एल वन हमारी ये क्या हो जाएगी हमारी एल वन इंटू ये एल वन, और ये क्या है throat thickness, L one into throat thickness, area हमारा आ जाएगा इसका। और एल टू का हमारा कितना आ जाएगा, ये एल टू हो जाएगा हमारा, ये हमारा एल टू है, और ये हमारी एल थ्री हो जाएगी, एल थ्री हो गई, क्लियर। तो L one L two L three हो गया, और इंटू थ्रोट थिकनेस कर देंगे भाई यहाँ पे, ये कितना है थ्रोट थिकनेस, और ये भी कितनी है हमारी थ्रोट थिकनेस के बराबर है। तो एरिया हम ऐसे कैलकुलेट कर लेते हैं। अब एल वन हमें कितनी दी हुई है, एल वन हमारी कितनी है वन हंड्रेड फोर्टी, तो इसको लिख भी लेते हैं। ए वन क्या हो जाएगा L one into throat thickness. अब पहले थ्रोट थिकनेस भी यहाँ पे कैलकुलेट कर देते हैं भाई, तो थ्रोट थिकनेस हमारी कितनी आएगी, थ्रोट थिकनेस क्या होती है, के इंटू एस, ठीक है। हमें थ्रोट थिकनेस नहीं पता ना अभी, तो के की वैल्यू कितनी होगी, 90 डिग्री पे है ये, तो 0.7 into S, size of weld 6 M M दे रखा है, तो सात छः बयालीस, फोर पॉइंट टू एम एम हमारा यहाँ से थ्रोट थिकनेस आ जाएगा। थ्रोट थिकनेस आ गया, अब इसको वैल्यू, इसकी वैल्यू पुट कर देते हैं। तो एल वन कितना था, एक सौ चालीस, एक सौ चालीस इंटू फोर पॉइंट टू, तो ये कितना आ रहा है देखो, एक सौ चालीस इंटू फोर पॉइंट टू, ये आ रहा है फाइव डबल एट, पाँच सौ अट्ठासी, five double eight M M square. A one आ गया। एक्स वन क्या होगा भाई अब, अब बेसिकली एक्स वन क्या है यहाँ पे हमारा, ये डिस्टेंस इसका, ये सपोज नंबर वन एलिमेंट ये था, तो ये जो एलिमेंट है हमारा इसका हाफ, मतलब L one divide by two हो जाएगा ये, L one divide by two, मतलब इसका सी जी कहाँ आएगा इस पर्टिकुलर कंपोनेंट का, इसकी जब मैं बात करता हूँ तो इस कंपोनेंट का सी जी कहाँ आएगा, इसके सेंटर पे, रेक्टेंगुलर है तो सेंटर पे ही आएगा। L one divide by two, L one कितनी थी वन फोर्टी, तो one forty divide by two, X one आ गया हमारा सेवेंटी एम एम। ऐसे ही ए टू कैलकुलेट करो भाई, ए टू क्या हो जाएगा, L two into throat, throat thickness. L two क्या है हमारी, ये देखो 320 दी हुई है, three twenty into four point two, three twenty into four point two, one three double four, one three double four M M square. A two आ गया हमारा one three double four, A one भी आ गया था यहाँ पे इतना, एक्स वन आ गया। अब एक्स टू कैसे कैलकुलेट करेंगे, एक्स टू देखो, एक्स टू का डिस्टेंस हम कहाँ से लेंगे, इस यहीं से हम क्या ले रहे हैं, डिस्टेंस कैलकुलेट कर रहे हैं, और इसी एक्सिस पे क्या होगा, इसकी भी एक्सिस लाई करेगी, तो एक्स टू का डिस्टेंस कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि इसकी एक्सिस जो हमें मिलेगी वो इसी बेंचमार्क मार्क पे लाई कर रही होगी, तो डिस्टेंस जो है जीरो हो जाएगा, उसी के ऊपर लाई कर रही है वो एक्सिस, तो इसलिए आप एक्स टू की वैल्यू जीरो लिखोगे यहाँ पे। ए थ्री क्या हो जाएगा भाई, L three into throat thickness, L three कितना दिया हुआ है, एक सौ चालीस इंटू फोर पॉइंट टू, सेम था इधर भी, five double eight M M square, A three, तो ए थ्री भी आ गया। एक्स थ्री कितना आएगा यहाँ पे, L three divide by two, L three divide by two, L three कितनी है हमारी वन फोर्टी डिवाइड बाय टू, तो एक्स थ्री आ गई हमारी यहाँ पे सेवेंटी एम एम।
सारी वैल्यूज आ गई भाई, A one, A two, A, A three और X one, X two, X three, सभी वैल्यूज कैलकुलेट कर ली। तो अब यहाँ पे एक्स बार में पुट कर देते हैं। एक्स बार देखो क्या आता है फिर, therefore X bar equals to A one into X one plus A two into X two plus A three into X three divide by A one plus A two plus A three. तो अब ए वन क्या है five eighty eight into X one क्या है हमारा सेवेंटी प्लस ए टू क्या है one three double four into X two क्या है ज़ीरो, तो ये टर्म तो वैसे ज़ीरो ही हो जाएगी, प्लस ए थ्री क्या है five double eight into X three कितना है seventy divide by five eighty eight plus one three double four plus five eighty eight, यही होगा। कैलकुलेट करो जल्दी से कितना आ रहा है। ये आ जाएगा हमारा two into five five eighty eight into seventy, तो ज़ीरो हो जाएगा, upon five eighty eight plus one three double four plus five eighty eight, thirty two point six seven, thirty two point six seven M M हमारा एक्स बार आ चुका है भाई। Thirty two point six seven हमारा एक्स बार आ गया। मतलब यहाँ से ये जो डिस्टेंस हमने कैलकुलेट किया था ये डिस्टेंस आ गया हमारा thirty two point six seven M M. Clear? तो अब हमारा काम क्या था, इसेंट्रिसिटी कैलकुलेट करना। इसेंट्रिसिटी कैलकुलेट कैसे करेंगे, यहाँ पे हमें ये चीज़ मिल गई है, सपोज ये जो पॉइंट है यहाँ से thirty two point six seven पे मिल गया, ठीक है। तो इसेंट्रिसिटी क्या हो जाएगी, two forty plus one forty minus thirty two point six seven. तो यहाँ पे अब क्या करेंगे, देयरफॉर इसेंट्रिसिटी क्या हो जाएगी, two forty plus one forty minus thirty two point six seven. देखो कितनी आ रही है इसेंट्रिसिटी, two forty plus one forty minus thirty two point six seven, ये आ रही है हमारी three forty seven point three three.
Three forty seven point three three M M की हमारी इसेंट्रिसिटी आ चुकी है। क्लियर? तो इसेंट्रिसिटी यहाँ पे जब मैं बात करता हूँ तो ये कितनी आ रही है टोटल, यहाँ पे लिख लेते हैं, ये है हमारी इसेंट्रिसिटी कितनी आ रही है, three forty seven point three three. Clear? तो इसेंट्रिसिटी आ गई भाई। इसेंट्रिसिटी निकालना ही मेन मकसद था हमारा। अब इसके बाद हम क्या करते हैं, नॉर्मल कैलकुलेशन जो हम करते आ रहे थे पहले से। अब क्योंकि ये हमारा कैसा केस है, इन प्लेन का है, आउट ऑफ प्लेन का है, इन प्लेन का है, तो इन प्लेन इसेंट्रिसिटी है, तो इन प्लेन इसेंट्रिसिटी है तो एफ वन कैसे निकालेंगे यहाँ पे, पी डिवाइड बाय ए, और एफ टू कैसे निकलेगा, T divide by I Z Z into R. सबसे बड़ी कैलकुलेशन का काम तो इसी का ही है, बाकी तो बेचारे आराम से हो जाते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं देते। तो एफ आर क्या होता है, और F one square plus F two square plus two F one F two cos theta, ये होता है। और इसके अलावा और ये क्या होना चाहिए, F R should be less than equals to F S, ये कंडीशन होती है। ये पूरा प्रोसेस है हमारा, पूरा क्वेश्चन यही है। अब बस इसको सॉल्व कर देंगे, इसके अलावा कुछ भी नहीं करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अब हम एफ वन कैलकुलेट करते हैं। सपोज पहले एफ वन, तो ये क्या आ जाएगा, पी डिवाइड बाय ए, तो पी डिवाइड बाय ए क्या हो जाएगा total, A one plus A two plus A three, ठीक है। तो ये कितना आ जाएगा, P divide by A one क्या था, five double eight plus A two कितना था, one three double four plus A three कितना था, फाइव डबल एट, यही था ना ए थ्री। हाँ, तो ये कितना आ रहा है, पी डिवाइड बाय, ऐड करते हैं तो कितना आता है ये, five eighty eight plus one three double four plus five eighty eight, पच्चीस बीस, हाँ ठीक है, टू फाइव टू ज़ीरो, ये आ गया हमारा एफ वन। एफ वन की वैल्यू आ गई भाई। एफ वन तो बेचारा सिंपल सा होता है, कोई दिक्कत आती नहीं है इसको कैलकुलेट करने में, इजीली कैलकुलेट हो जाता है। अब बारी किसकी है, एफ टू की। एफ टू के लिए अब हमें क्या, किस चीज़ की ज़रूरत पड़ेगी भाई, ट्विस्टिंग मोमेंट की, आर की और आई जेड जेड की। तो इसमें पहले क्या करेंगे हम, ट्विस्टिंग मोमेंट कैलकुलेट कर लेते हैं। तो टी क्या होगा हमारा, नाउ टी क्या होगा, पी इंटू ई। तो क्या हो जाएगा, पी हमें कैलकुलेट ही करना है, और इसेंट्रिसिटी हमने कितनी कैलकुलेट करी थी, three forty seven point three three.
ठीक है भाई, तो ये हमारा क्या हो गया, ट्विस्टिंग मोमेंट आ गया यहाँ से। अब बारी किसकी है, आर की। अब आर जब कैलकुलेट करेंगे तो आर कैलकुलेट करते टाइम यहाँ पे हमें ध्यान रखना पड़ेगा एंगल का, एंगल का भी और सारी डायमेंशंस बेसिकली। ठीक है, तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये हमारा आर होगा। आर कैसे कैलकुलेट करेंगे, ये डिस्टेंस कितना था हमारा 160, ये कैलकुलेट किया था हमने 320 डिवाइड बाय 2, और ये डिस्टेंस कितना है हमारा, हमने कितना कैलकुलेट किया है, ये 32.67 है, तो ये कितना हो जाएगा हमारा 140 माइनस 32.67, तो ये कितना आ रहा है हमारा यहाँ पे देखो, ये डिस्टेंस सपोज ये हमारा हो जाएगा ओ ए बी, तो और ये मान लो हमारा सी है। तो यहाँ पे आर कैलकुलेट करने के लिए इन ट्रायंगल ओ ए बी जो हमारी ओ बी आएगी वो कितनी आएगी, ओ बी क्या हो जाएगी हमारी, सी बी या B C minus B C minus O C. B C total कितना है ये हमारा 140, और ओ सी कितना है, ओ सी 32.67, तो ये कितना आ रहा है हमारा ओ बी 140 माइनस 32.67, 107.33, 107.33 एम एम हमारा ओ बी आ गया यहाँ से। ठीक है भाई, तो ये कितना आ रहा है 107.33। तो बस अब आर निकालना है, हाइपोटेन्यूज से आप निकाल दो, आ, क्या होगा, इसका स्क्वायर प्लस इसका स्क्वायर, और फिर हमें थीटा की भी जरूरत पड़ेगी तो वो भी निकाल लेंगे यहीं से। तो देयरफॉर आर क्या हो जाएगा, अंडर रूट ऑफ 160 का स्क्वायर प्लस 107.33 का स्क्वायर। तो ये देखो कितना आ रहा है भाई, कैलकुलेट करो, साथ साथ कैलकुलेट किया करो यार, मैं हर बार बोलता हूँ आप लोगों को, ठीक है, आप लोगों के लिए ही मैं आपके साथ साथ कैलकुलेशन करता हूँ ताकि आप लोग भी साथ साथ कैलकुलेट कर सको और टाइम कंज्यूम ना हो। 192.66, 192.66 एम एम हमारा आर आ गया यहाँ से। और कोस थीटा क्या हो जाएगा अब यहाँ से, बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, तो बेस ये है और हाइपोटेन्यूज क्या है आर, ये क्या हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेन्यूज, बेस कितना है हमारा 107.33 और हाइपोटेन्यूज कितना कैलकुलेट किया है, 192.66 एज इट इज लिख देते हैं। अब इसको फिर हम एफ आर में पुट करेंगे, ठीक है, एफ आर में पुट करेंगे। उससे पहले हमें एफ टू की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और उसके लिए हमें पहले अब आई जेड जेड की भी ज़रूरत पड़ेगी, तो वो निकालेंगे। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो इसका, इसके बाद फिर करते हैं आगे। जल्दी से लो भाई। और I Z Z के लिए हमें वैल्यूज़ की ज़रूरत पड़ेगी, एक बार यहाँ पे लिख लेते हैं जो जो हमने कैलकुलेट किया है। एफ वन किया है हमने P upon two five two zero, ठीक है, और एफ टू तो अभी हमें कैलकुलेट करना है। आर कितना आ रहा है, आर कितना आया था हमारा, यहाँ पे लिख देते हैं 192.66, यह आ गया था हमारा आर। और कॉस थीटा हमारा कितना आ रहा था, आ रहा था 107.33 डिवाइड बाय 192.66। इसके अलावा हमें किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है अभी फ़िलहाल। इसेंट्रिसिटी की थी वो हमने लिखी हुई है, और, और कुछ नहीं चाहिए अभी फ़िलहाल। तो आगे देखते हैं। तो भाई अब बारी आती है हमारी एफ टू कैलकुलेट करने की। एफ टू के लिए भी I Z Z की भी, आ, बची हुई है, खैर बारी I Z Z भी तो बचा हुआ है ना, वही तो सबसे ज़्यादा क्या करेगा, टाइम कंज्यूम करेगा। तो अब देखो I Z Z के लिए क्या चाहिए, आई एक्स एक्स और आई वाई वाई। तो सबसे पहले क्या करते हैं, आई एक्स एक्स, तो आई एक्स एक्स निकालते हैं सबसे पहले। नाउ आई एक्स एक्स कैसे निकालेंगे, I X X, I X X, X X axis हमारी कौन सी है, ये वाली है। तो इसके अबाउट जब मैं बात करूंगा तो इस पर्टिकुलर एलिमेंट की, ठीक है, इस वाले वेल्डिंग की हमें कोई भी, अ, एक्सिस शिफ्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि वो इसके ही जस्ट, अ, साथ में लाई करेगी, इसी के ऊपर लाई करेगी, ठीक है, क्योंकि इस एक्सिस के अबाउट तो ये वैसे भी सिमेट्रिक था, तो वो हमें शिफ्ट करने की ज़रूरत है ही नहीं इस पर्टिकुलर एलिमेंट की। इन दोनों की हमें शिफ्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी, ये यहाँ से यहाँ पे लेके आनी पड़ेगी और इसकी यहाँ पर लानी पड़ेगी। तो लिख देते हैं इनका आई एक्स एक्स। तो ये क्या हो जाएगा, B D cube by twelve, ये किसके लिए हो गया हमारा, एलिमेंट टू के लिए, plus two times B D cube by twelve plus A into Y bar का स्क्वायर। ये किसके लिए हो गया, वन और थ्री के लिए, वन एंड थ्री के लिए। क्लियर? तो इसके लिए और इसके लिए हो गया plus A into Y bar का स्क्वायर। वाई बार क्या है हमारा यहाँ पे, ये हमारा वाई बार है यहाँ पे 160। लाइन एरिया लेके चलते हैं, वो मैंने आपको पहले भी बताया हुआ है, तो इसलिए कंफ्यूजन बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। अब B D cube by twelve, इसके अंदर क्यूब किसका करूंगा, जो डायमेंशन यहाँ पे कट रही होगी, कौन सी कट रही है, ये लेंथ कट रही है, तो 320, 320 का cube into throat thickness. Throat thickness कितनी है हमारी यहाँ पे, कितनी कैलकुलेट करी थी, 4.2, तो 4.2 डिवाइड बाय 12 प्लस 2 इंटू, अब इनके लिए ये एक्सिस है तो कौन सी डायमेंशन कट हो रही है, थ्रोट थिकनेस, तो थ्रोट थिकनेस का ही यहाँ पे क्या करूंगा मैं, क्यूब करूंगा। तो यहाँ पे थ्रोट थिकनेस का क्यूब करेंगे तो क्या हो जाएगा, 4.2 क्यूब इंटू ये डायमेंशन कितनी है, 140 divide by 12 plus A into Y bar का स्क्वायर। एरिया क्या हो जाएगा हमारा, 140 into throat thickness, 140 into 4.2, A into Y bar कितना है, 160 का स्क्वायर। ये चीज़ क्लियर। अब देखो जनरली पहले हम इसको निग्लेक्ट कर देते थे, यहाँ पर भी आप करना चाहो तो कर सकते हो, ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा, आप करके भी आ, चेक कर सकते हो कि ज़्यादा डिफरेंस नहीं आएगा। आ, मतलब SOLUTION जब करोगे, बट यहाँ पे वैल्यूज़ है तो हम कर देते हैं सॉल्व, अदरवाइज अगर इन टर्म्स ऑफ टी होता, मतलब अगर हमें साइज ऑफ वेल्ड निकालना होता तो यहाँ पे इग्नोर कर देते, क्योंकि फिर वो इक्वेशन हमारी कॉम्प्लेक्स हो जाती। यहाँ पे कैलकुलेशन करनी है तो डायरेक्ट इसको भी हम पुट करके कैलकुलेटर में वैल्यू पुट करनी है बस, और कुछ नहीं करना अभी तो, तो कर देंगे अभी इसको सॉल्व। ये हो जाएगा हमारा 320 क्यूब, एक सेकेंड, 320 का cube into 4.2 divide by 12 plus two into plus two into 4.2 का cube into 140 divide by 12 plus ठीक है, हाँ प्लस हो गया ये हमारा 140 इंटू 4.2 इंटू 160 का स्क्वायर, तो ये आएगा हमारा four one five seven, four one five seven six one two eight point seven two M M four I X X आ गया हमारा। क्लियर? ऐसे ही अब क्या करेंगे, आई वाई वाई निकाल लेते हैं। Now I Y Y, I Y Y calculate करेंगे जब तो क्या होगा, सिमेट्रिक तो है नहीं, तो आई वाई वाई के लिए क्या करना पड़ेगा, तीनों के लिए शिफ्ट करना पड़ेगा हमें, इसको भी इधर लाना पड़ेगा और इनको भी यहाँ पे शिफ्ट करना पड़ेगा, जो भी यहाँ पे हमारी शिफ्टिंग होगी, मतलब इसकी जो वैल्यू आएगी ये कहाँ पे है अभी, यहाँ से 32 पॉइंट समथिंग है, हाँ ये रहा 32.67, और इसकी कितनी थी 140, 70 था, यहाँ से 70 होना चाहिए था, मतलब इसके आगे आएगी कहीं पे इसकी एक्सिस, मतलब इन दोनों की जो सेंटर लाइन आएगी वो आएगी यहाँ पे कहीं। तो हमें क्या करना पड़ेगा, ये वैल्यू शिफ्ट करनी पड़ेगी सपोज एक्स थ्री से। तो ये जो एक्स थ्री का डिस्टेंस है ये कैसे कैलकुलेट करोगे, यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस था ये तो टोटल कितना है, मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक का डिस्टेंस ये कितना है हमारा 140 डिवाइड बाय 2, मतलब 70, 70 एम एम, उसमें से इतना माइनस कर दूंगा तो ये आ जाएगा। क्लियर? तो अब इनको बारी बारी से कैलकुलेट कर देते हैं। आई वाई वाई के लिए सबसे पहले अब, अ, वन, वन का लिखें, वन और इसका लिख लेते हैं पहले टू का। तो इसमें क्या हो जाएगा, D B cube by twelve plus A into, अब यहाँ पे क्या हो जाएगा एक्स बार, इसमें तो खैर लिखा ही हुआ है, plus A A two into X bar का स्क्वायर, ये तो हो गया सेकंड के लिए, plus D B cube by twelve plus A into X three का स्क्वायर, ये हो गया हमारा वन एंड थ्री के लिए। ये चीज़ क्लियर? बिल्कुल ऐसे ही किया हमने, कोई भी दिक्कत नहीं आनी चाहिए अभी इसमें। तो अब इनकी वैल्यूज लिख लेते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो क्यूब किसका होगा यहाँ पे सेकंड में, आई वाई वाई निकाल रहे हैं तो ये इस एक्सिस को काट रही है, मतलब थ्रोट थिकनेस को, तो थ्रोट थिकनेस का क्यूब हो जाएगा 4.2 क्यूब इंटू दूसरी डायमेंशन कितनी है इसकी 320 डिवाइड बाय 12 प्लस एरिया कितना था इसका, ए टू कितना था भाई 1344 इंटू एक्स बार कितना आया था यहाँ से हमारा 32.67 इसका स्क्वायर इसका स्क्वायर है यहाँ पे, और प्लस यहाँ पे जब बात करें ये इंटू टू भी होगा भाई, हाँ इंटू टू भी होगा ना ये, क्योंकि ये दोनों के लिए था। क्लियर? तो यहाँ पे हो जाएगा हमारा प्लस टू इंटू, इनके लिए जब हम बात करेंगे D B cube by twelve, तो यहाँ पे कौन सी डायमेंशन कट हो रही है, ये वाली लंबे वाली डायमेंशन कट कर रही है ना ये, तो 140 का cube into 4.2 divide by 12 plus area 140 into throat thickness 4.2 into X three कितना आ जाएगा हमारा यहाँ पे 70 minus thirty two point six seven into into seventy minus thirty two point six seven का स्क्वायर, यह आ गया वन और थ्री के लिए। क्लियर? तो यहाँ से अब वैल्यू कैलकुलेट करके लिख दीजिए भाई। कैलकुलेशन में बिल्कुल सावधानी से करना यार, मिस्टेक हो सकती है, ठीक है, हो सकता है मेरी भी मिस्टेक हो जाए यहाँ पे, तो आप लोग बिल्कुल अपने हाथ अपने हाथ से खुद से सॉल्व करके लिखना, क्योंकि कुछ नहीं पता, छोटी मोटी वैल्यू इधर उधर हो सकती है तो उससे मिस्टेक्स हो सकती हैं, तो कैलकुलेशन मिस्टेक अवॉइड करना, मेरा भी क्रॉस चेक करके चलना खुद ही। <clears throat> तो अब यहाँ पे हमारा हो जाएगा 4.2 cube 4.2 cube into 320 divide by 12 plus 1344 into 32.67 का स्क्वायर प्लस प्लस हो गया ये 2 इंटू 140 का cube into 4.2 divide by 12 plus 140, ये हो जाएगा हमारा, हाँ, plus 140 into four point two into सत्तर में से 62 करेंगे, चलो ऐसे यहीं पे कर देते हैं, 70 माइनस thirty two point six seven का स्क्वायर, ये हो गया, ये ठीक है, तो ये आ रहा है four double nine six zero, four double nine six zero double five point seven zero eight, Point seven zero eight M M की power four I Y Y आ गया। तो आई एक्स एक्स और आई वाई वाई दोनों आ गए यार अब यहाँ पे, ठीक है, दोनों आ गए। तो अब क्या करना है हमें, आई जेड जेड कैलकुलेट करना हमारा मेन मोटिव था, तो अब आई जेड जेड कैलकुलेट कर लेते हैं। Therefore I Z Z equals to I X X plus I Y Y. तो ये क्या हो जाएगा, आई एक्स एक्स क्या था हमारा, four one five seven six one two eight point seven two plus four double nine six zero double five point seven zero eight. ये हो गया हमारा यहाँ पे आई जेड जेड। कितनी आ रही है वैल्यू देखो कैलकुलेट करके, four one five seven six one two eight point seven two plus four double nine six zero double five point seven zero eight, four six five four six five seven two one eight four point four three M M की पावर फोर। ये आ गया हमारा आई जेड जेड। अब बारी आती है हमारी एफ टू कैलकुलेट करने की। इसको जल्दी से नोट डाउन करो, फिर हम बात करते हैं, कैलकुलेट करते हैं एफ टू को, ठीक है। <clears throat> तो देखो अब एफ टू कैलकुलेट करेंगे। सारा पसीना इसको निकालने में ही आ जाता है भाई, ठीक है। बाकी क्वेश्चन एक तरफ और मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना एक तरफ, आई जेड जेड, क्योंकि इसमें दो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालने पड़ जाते हैं हमें, आई एक्स एक्स भी और आई वाई वाई भी। तो देयरफॉर एफ टू क्या हो जाएगा हमारा, T upon I Z Z into R. तो ये कितना आ रहा है, टी हमने कितना निकाला था, थ्री इसेंट्रिसिटी कितनी थी, three forty seven point three three into P into में आर क्या था हमारा, one ninety two point six six divide by I Z Z कितना है, four six five seven two one eight four point four three. ये देखो कितना आ रहा है कैलकुलेट करके एक बार, ये आएगा हमारा three forty seven point three three into one ninety two point six six divide by four six five seven two one eight four point four three, one point four three या one point four four into ten raise to power minus three P, P की टर्म्स में आएगा ना ये, तो ये आ गया हमारा यहाँ पे one point four four into ten raise to power minus three P, F two आ गया। ठीक है, तो अब यहाँ से हम एफ आर निकालते हैं, F one square plus F two square plus two F one F two cos theta. तो अब यहाँ पे देखो under root of F one क्या था हमारा, P upon two five two zero, इसका square plus one point four four into ten raise to power minus three P इसका square plus two into P upon two five two zero into one point four four into ten raise to power minus three F one F two into cos theta. Cos theta की वैल्यू क्या थी, one hundred seven point three three divide by one nine two point six six. ठीक है, देखो अब यहाँ से हमारा एफ आर कितना आता है, पी की टर्म्स में आएगा भाई, तो पी की टर्म्स में कैलकुलेट कर लो। Under root of, under root of ये आ जाएगा हमारा one upon two five two zero का square plus one point four four into ten raise to power minus three का square plus two into one upon two five two zero, P को मैंने कॉमन ले लिया इसलिए मैं वन लिख रहा हूँ, और इंटू में वन पॉइंट फोर फोर, ये यहाँ पे one point four four into ten raise to power three P भी आएगा यहाँ पे यार। ठीक है, into ten raise to power minus three into one hundred seven point three three upon one ninety two point six six, ये आ रहा है one point six nine into ten raise to power minus three P. तो पी स्क्वायर कॉमन आ जाएगा, बाहर आके पी हो जाएगा भाई वो। तो ये हमारा यहाँ पे एफ आर आ गया। अब हमें ये पता है कि F R should be F R should be less than equals to F S, maximum value से कम होना चाहिए भाई इसकी। तो अब यहाँ पे इसको इक्वेट कर दो। एफ आर हमारा क्या है, 1.69 into ten raise to power minus three P, it should be less than equals to 110। तो P should be less than equals to 110 upon 1.69 into ten raise to power minus three. तो यहाँ से देखो P should be less than equals to कितना आता है P, 110 upon 1.69 into ten raise to power minus three, six five zero double eight. इसको किलो न्यूटन में लिख लो, थाउजेंड से डिवाइड कर दो तो 65.08, 65.08 किलो न्यूटन। ये हमारा यहाँ पे क्या आ गया आंसर। तो मैक्सिमम वैल्यू मैं कितनी लगा सकता हूँ, 65.08। यहाँ पे भी आपको दिख रहा है कि it should be less than और इक्वल टू दिस वैल्यू, इससे कम हो या मैक्सिमम इसके बराबर हो सकती है, इसके ज़्यादा नहीं लगा सकते हम। तो ये हमने यहाँ पे आंसर कैलकुलेट कर लिया जो हमसे पूछा गया था कि मैक्सिमम लोड मैं कितना लगा सकता हूँ, ठीक है। सिर्फ थोड़ी बहुत कैलकुलेशन इसकी सिमेट्री की वजह से ही यहाँ पर इंक्रीज हुई है, जैसे कि पहले हुई थी। थोड़ा हमारे हमें यहाँ पे प्रैक्टिस हो जाए इसके लिए, इसलिए मैंने थोड़ा अनसिमेट्रिक सेक्शन के भी यहाँ पे क्वेश्चंस आपको करवाए हैं। तो ये क्लियर हो गए। तो इसके बाद तो दूसरे सिंपल हैं बिल्कुल। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट। अभी तक हमने रिवेट के और वेल्डेड जॉइंट्स के, ठीक है, वेल्डिंग के और रिवेट के हमने क्या कर लिए, जितने भी क्वेश्चन न्यूमेरिकल्स जो थे पॉसिबल थे ऑलमोस्ट हर टाइप के हमने करने की कोशिश कर ली है। तो अभी तक इनमें जितने क्वेश्चन हमने किए हैं उसके अकॉर्डिंगली इनके ऊपर अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप लोगों से हर एक क्वेश्चन जो है वो अटैम्प्ट हो जाएगा, ठीक है, कोई भी ऐसा नहीं बचेगा। हमने ऑलमोस्ट 99% हमने कवर कर लिए हैं क्वेश्चन, एक दो अगर आता है तो वो इनसे मिलता जुलता ही आएगा, ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। तो अब इनके अंदर हम देख लेते हैं कि थ्योरी का क्वेश्चन जो वो कैसा पूछा जा सकता है। देखो थ्योरी स्टील स्ट्रक्चर्स के अंदर इतनी ज़्यादा नहीं पूछी जाती, न्यूमेरिकल पे ही ज़्यादा आपका फोकस रहता है, बट जो थ्योरी पूछी जाती है वो बहुत सिंपल होती है, कुछ भी ज़्यादा मतलब बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं पूछी जाती है आपसे, तो नॉर्मल आपसे पूछी जाएगी। जैसे कि अब यहाँ पे क्वेश्चन देखते हैं हम कि जैसे what are the advantages and disadvantages of welded joints. तो ये अगर आप देखो, अगर आप थोड़ा सा फोकस करते हो और दिमाग को ठंडा रख के सोचने की कोशिश करोगे तो हर बच्चा कोई ना कोई पॉइंट्स इसके लिए लिख ही आएगा, ठीक है। बट कभी भी स्टील का अगर क्वेश्चन आता है तो आप थ्योरी को प्रेफरेंस ना दे के न्यूमेरिकल को प्रेफरेंस देना, क्योंकि थ्योरी में आपको सोचना पड़ेगा और टाइम कंज्यूम करेगा ये आपका, और मार्क्स भी आपको पूरे के पूरे आ, मिलने की प्रोबेबिलिटी कम रहती है।
वहीं अगर न्यूमेरिकल अगर आपका आता है तो आपको अप्रोच क्लियर है तो आप बिल्कुल एकदम फ्लो में उसको कॉन्टिन्यूटी के साथ करते चलोगे और न्यूमेरिकल का आंसर सही आ रहा है, आपका स्टेप सही किए तो मार्क्स भी आपको पूरे मिलेंगे, ठीक है। तो बट ये है कि कभी अगर पूछा जाए तो आपको किस तरह से अटैम्प्ट करना है। तो अभी हम देखते हैं यहाँ पे जैसे एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में यहाँ पे हमसे पूछा हुआ है। तो एडवांटेजेस देखते हैं कि क्या है सबसे पहले। तो देखो सबसे पहले लिखते हैं हम advantages, advantages of welded joints. तो एडवांटेजेस में पॉइंट बाय पॉइंट आप लोगों को यहाँ पे जोट डाउन करने हैं सारे पॉइंट्स। क्या होगी एडवांटेजेस वो देखो अब यहाँ पे देखो भाई, पहली एडवांटेज क्या है आपकी, देखो एक तो इकोनॉमिकल होता है सेक्शन हमारा, देखिए क्या है, welded joints, welded joints are more economical, are more economical than than riveted, than riveted और बोल्टेड जॉइंट्स। क्यों होता है वो देखिए, because, because splice plates, splice plates are not required. तो देखो भाई यहाँ पे हमें क्या बोला गया है कि एडवांटेज हमारी क्या है वेल्डेड जॉइंट्स की। पहली एडवांटेज क्या है कि वेल्डेड जॉइंट जो होते हैं वो मोर इकोनॉमिकल होते हैं, मतलब सस्ते होते हैं, किफ़ायती होते हैं बेसिकली, ठीक है, देन रिवेटेड और बोल्टेड जॉइंट्स, रिवेट या फिर बोल्टेड जॉइंट के कंपैरिजन में, क्योंकि इनका कॉम्पिटिटर क्या है, रिवेट और बोल्टिंग जॉइंट, बोल्टेड जॉइंट्स ही है ना, कि वेल्डिंग ना यूज करके क्या कर सकता हूँ यूज में, रिवेट या फिर बोल्ट्स। तो इनके कंपैरिजन में वेल्डिंग हमारा क्या पड़ता है, हमें चीपर ऑप्शन पड़ता है। क्यों? क्योंकि splice, splice plates are not required, splice plates are not required मतलब अगर हमें बेसिकली uh, ये यूज़ करना होता है तो वेल्डिंग के लिए अलग से हमें दूसरी प्लेट्स की रिक्वायरमेंट नहीं होगी, और उनको कनेक्ट करने के लिए बेसिकली लोड को ट्रांसफ़र करने के लिए एक प्लेट से दूसरी प्लेट के लिए, ठीक है। तो जैसे सपोज इस तरह का हम जॉइंट बनाते हैं, तो ये हमने दो प्लेट्स कनेक्ट करनी थी, ठीक है। तो इन दो प्लेट्स को रिवेट अगर मैं करना चाहता हूं तो मुझे क्या करना पड़ेगा, ये स्प्लाइस प्लेट्स या कवर प्लेट्स जो है जो है ये प्रोवाइड करनी पड़ती थी। तब यहाँ पे मैं क्या करता था, बोल्टिंग करता था, ठीक है। और इसके बाद फिर ये क्या करते थे, इनको शिफ्ट मतलब लोड ट्रांसफ़र करते थे और जॉइंट की एफिशिएंसी मेंटेन करके रखते थे। बट अगर मैं सपोज यहाँ पे ओवरलैपिंग सॉरी बट जॉइंट ही है हमारा और मैं वेल्डेड जॉइंट करना चाहता हूँ इसको, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ही क्या कर सकता हूँ, अब मैं यहाँ पर ही वेल्डिंग कर दूंगा, मुझे अलग से कोई दूसरी प्लेट इस तरह की प्रोवाइड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो प्लेट नहीं प्रोवाइड करनी तो मटेरियल बचेगा, तो कॉस्ट हमारी सेव होगी, तो कॉस्ट बचेगी तो हमारे लिए बेटर ऑप्शन होगा। ठीक है, तो एक हमारा जो इसका एडवांटेज हो गई वो हमने देख ली। नेक्स्ट एडवांटेज क्या है हमारी यहाँ पे, नेक्स्ट एडवांटेज है welded joints are more rigid, welded joints are more rigid than riveted joints, than riveted joints. The cover plates, connecting angles, etc. in riveted joints make the joint more flexible, more flexible. ठीक है, ये पॉइंट क्या बोल रहा है देखिए कि जो वेल्डेड जॉइंट्स हैं हमारे, वो वेल्डेड जॉइंट्स ज़्यादा रिजिड हैं बेसिकली। ठीक है, किसके कंपैरिजन में, रिवेटेड जॉइंट्स के। अगर मैं कंपेयर करता हूँ रिवेट्स के कंपैरिजन में, अगर मैं कंपेयर करता हूँ वेल्डिंग को, तो वो रिजिड है बजाय कि रिवेटिंग के। क्यों रिजिड क्यों है, कौन उसको रिज, आ, इसको ये ये फ्लेक्सिबल क्यों है, इसको फ्लेक्सिबल कौन बनाता है? कवर प्लेट्स हो गई, कनेक्टिंग एंगल्स हो गए जिनको हम यूज़ करते हैं इनको जॉइंट को जोड़ने के लिए, बेसिकली जॉइंट को मेंटेन करने के लिए। तो ये सब इसको क्या करते हैं, फ्लेक्सिबल बना देते हैं। फ्लेक्सिबल का मतलब क्या है कि सपोज यहाँ पर मैंने ये दो चीज़ें, दो मैंने ये रोड या दो सपोज मेरी प्लेट्स थी, इनको मैंने कनेक्ट किया किसी भी एक रिवेट के द्वारा। ठीक है, ओवरलैपिंग जॉइंट हमने यहाँ पे प्रोवाइड किया था। तो अब यहाँ पे मैं जब इसको देखता हूँ तो मेरे ये जो फ्लेक्सिबिलिटी मेरी प्लेट के अंदर रहती है, ठीक है, मेरी जो प्लेट है वो आ, अगर मैं यहाँ पे वेल्डिंग करता हूँ उसके कंपैरिजन में मैं अगर रिवेट्स के जॉइंट को देखूंगा तो रिवेटेड जॉइंट मेरा ज़्यादा फ्लेक्सिबल होगा, बेसिकली मूवमेंट शो कर सकता है। ठीक है, वहीं पर वेल्डिंग अगर मैंने कर दी तो वेल्डेड जॉइंट बिल्कुल भी मूवमेंट शो नहीं करता, बिल्कुल भी वो इधर उधर नहीं हिलता। रिवेट्स में क्या हो सकता है कि रिवेट्स अगर लूज हो गए तो जॉइंट हमारा क्या हो सकता है, हिल डुल सकता है, फिक आ, मतलब वो क्या कर सकता है, फ्लेक्सिबिलिटी शो कर सकता है। ठीक है, बिना लूज हुए भी अगर मैं देखूं तो दोनों के कंपैरिजन में, दोनों को कंपेयर करूं तो वेल्डिंग हमारी ज़्यादा रिजिड है। और मैं यही चाहता हूं कि मेरा जो जॉइंट है वो एकदम रिजिड रहे, बिल्कुल भी हिले डुले ना। अगर हिलेगा तो लॉसेज उसके अंदर आएंगे और मैं लॉसेज नहीं चाहता, ठीक है। तो परफेक्ट रिजिड मैं चाहता था उसको और वो मुझे वेल्डिंग से मिल रहा है यहाँ पे। नेक्स्ट हमारा क्या है यहाँ पे एडवांटेज, वो देखिए, it is because of welding, it is because of welding that now, that now it is very, it is very easy to join, easy to join tubular section, tubular sections. इसका मतलब क्या है बेसिकली, देखो कि सिर्फ वेल्डिंग की वजह से ही ये चीज़ पॉसिबल हो सकी है कि हम ट्यूबुलर सेक्शंस को भी जोड़ सकते हैं। मतलब आ, कोई भी सपोज ट्यूब, अगर हमारी सपोज ट्यूबुलर मतलब सर्कुलर जो हमारे पाइप टाइप स्ट्रक्चर होते हैं उनको भी मैं यहाँ पे क्या कर सकता हूँ, जोड़ सकता हूँ। कि सपोज अगर मेरे इस तरह से भी अगर आ रहा है कोई सेक्शन, तो मैं बीच में यहाँ पे जॉइंट उसके अंदर एकदम परफेक्ट उसको ज्वाइन कर सकता हूँ, परफेक्टली उसको एक समान बना सकता हूँ। मतलब आप सपोज इसको ऐसे मान लीजिए कि यहाँ पर मुझे कोई ट्यूबुलर सेक्शन जोड़ना है, ठीक है, ये ट्यूबुलर सेक्शन मेरा यहाँ पे मुझे ज्वाइन करना था, तो यहाँ पे अगर मैं वेल्डिंग कर देता हूँ तो ये बिल्कुल परफेक्टली रिजिड रहेगा। यहाँ पे मुझे आ, इसकी वेल्डिंग की वजह से ही मैंने क्या किया, इस पर्टिकुलर जॉइंट को ज्वाइन कर सकता हूँ मैं, कर, कर सका बेसिकली, या आप कह सकते हो कि वेल्डिंग की वजह से ये पॉसिबल हो पाया, ठीक है। और छोटे सेक्शंस में जनरली यहाँ पर हम कर सकते हैं, देखो यार प्लेट्स के थ्रू, रिवेटिंग के थ्रू भी इसको जोड़ सकते हैं, बट वो हमारा एफिशिएंसी जो हमें मिलती है इसके अंदर वो उसके अंदर नहीं मिलती थी रिवेट्स के अंदर। तो वेल्डिंग की वजह से ही हमारा पॉसिबल हो पाया कि इसको परफेक्टली मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे वैक्यूम भी क्रिएट कर सकता हूँ वेल्डिंग प्रोवाइड करके, ठीक है। रिवेटिंग में क्या है, फ्लेक्सिबल है तो इसलिए थोड़ा लॉसेस की चांसेस जो है उसके अंदर रहते थे हमारे। तो ट्यूबुलर सेक्शन अगर आ, बना सकता हूँ तो मैं वेल्डिंग की वजह से बना सकता हूँ। मतलब इसकी रेंज जो है बेसिकली बढ़ गई है, हम ज़्यादा सेक्शंस यूज़ कर सकते हैं, हम ज़्यादा इसकी एप्लीकेशंस यूज़ कर सकते हैं बिकॉज ऑफ वेल्डिंग ओनली। और फोर्थ हमारी एडवांटेज क्या है यहाँ पे, due to fusion of, due to fusion of two metal pieces, two metal pieces, the structure obtained is continuous, the structure obtained is continuous.
is continuous. The welded, the welded joint gives better, better architectural appearance, better architectural appearance. ये पॉइंट बेसिकली देखो वैसे खुद में खुद ही ये अंडरस्टूड है, कुछ ज़्यादा इसमें बड़ी बात नहीं है कि दो मेटल पीसीस इसके अंदर फ्यूज़ किए जाते हैं, मतलब दो मेटल पीसीस जो है आपस में जुड़ते हैं, क्योंकि वेल्डिंग, वेल्डिंग भी हमारी क्या होती है, मेटल के पीस की ही वेल्डिंग करते हैं हम, सेम मटेरियल यूज़ करते हैं जनरली कि उसको हम उसके साथ में फ्यूज़ कर सकें, उसके साथ में जोड़ सकें। तो दो मेटल पीसेस जुड़ते हैं तो उससे क्या होता है, the structure obtained is continuous, बीच में कहीं पर भी कॉन्टिन्यूटी जो है वो ब्रेक नहीं होती। जैसे कि मैंने आपको अभी यहाँ पे दिखाया था, सपोज यहाँ पर कोई भी यहाँ पे हम जॉइंट करते हैं तो यहाँ पर हमने क्या किया, वेल्डिंग कर दी। इस वेल्डिंग की वजह से यहाँ पर भी इस पर्टिकुलर पॉइंट पर भी हमें कोई भी कॉन्टिन्यूटी ब्रेक होती हुई नज़र नहीं आती। कब नज़र आएगी? जब यहाँ पे हमें कोई दूसरा मटेरियल दिखे, या कॉन्टिन्यूटी ब्रेक कब दिखेगी? जब यहाँ पे गैप दिखे हमें, तो वो चीज़ हमें यहाँ पे नज़र ही नहीं आ रही। तो यहाँ पे क्या हो गया, मैंने मेटल फिल कर दिया वेल्डिंग करके, तो ये कॉन्टिन्यूटी जो है मेरी यहाँ पे कॉन्टिन्यूटी मेंटेन्ड है यहाँ पे, ठीक है। इसका बेस्ट एग्जाम्पल आप देख सकते हो, आ, जो रेल सेक्शंस होते हैं आपके, ठीक है, रेल्स के बीच में जो वेल्डिंग की गई होती है, तो वो जो वेल्डिंग की गई है आपकी आ, मेट्रो के ट्रैक्स पे आपको देखने को मिलेगी, नॉर्मल रेलवे ट्रैक्स पे नहीं देखने को मिलेगी वेल्डिंग आपको, ठीक है। तो आ, जो वेल्डिंग की गई होती है DMRC के, आप अगर देखोगे रेलवे के आ, मेट्रो के जो रेल्स हैं, ठीक है, तो उनकी रेल्स जो है वो फाइन वेल्डेड की होती हैं। तो वेल्डिंग की वजह से वो जो बिल्कुल कॉन्टिन्यूटी ब्रेक नहीं होती, उसकी वजह से जर्क भी आप लोगों को फील नहीं होता। अगर यहाँ पे गैप होगा, इन दोनों के बीच में अगर गैप होता, तो जब यहाँ पर हमारा जो पहिया मूव करता, यहाँ से जब इस पे ट्रांसफ़र होता, यहाँ से इधर आता, तो इसके ऊपर जब होता यहाँ पे गैप था, तो इसकी वजह से जर्क फील आपको होता, झटका लगता, जैसे नॉर्मल आप लोगों को इंडियन रेलवेज़ की जो ट्रेन है उनमें मिलता है। और यहाँ पर DMRC में जर्क आपको बहुत रेयरली फील होता है, बहुत स्मूथ एक्सपीरियंस होता है। वो किस लिए? कॉन्टिन्यूटी ब्रेक नहीं होती, बहुत दूर डिस्टेंसेस, ज़्यादा ज़्यादा डिस्टेंसेस पे आपका गैप दिया होता है उसके अंदर। तो सेम ऐसे ही है, वेल्डिंग की गई है, उसकी वजह से कॉन्टिन्यूटी ब्रेक नहीं होती। क्लियर? तो the welded joint gives better architectural appearance, और इससे क्या होता है, हमें देखने में भी अच्छा लगता है कि बिल्कुल एकदम स्मूथ फिनिशिंग हमारी आ, हमारे किसी भी एलिमेंट को यहाँ पे मिलती है, जस्ट बिकॉज ऑफ वेल्डिंग। तो आर्की-, बेटर आर्किटेक्चरल अपीयरेंस भी हमारी वेल्डिंग की वजह से देखने को मिलती है, मतलब हमारा लुक जो है वो भी ख़राब नहीं होता मटेरियल का, जो भी हमने यहाँ पे बनाया होगा।
नेक्स्ट हमारी एडवांटेज क्या है भाई, welding process, welding process does not make large sound, does not make large sound as compared to, as compared to riveted joints, riveted joints and thus less noise pollution is there. Best example जैसे मैंने आपको अभी बताया था इसका, रेलवे ट्रैक्स, जो आपके मेट्रो के रेलवे ट्रैक्स होते हैं, ठीक है, उनके अंदर आप लोगों को दिखता है कि मेट्रो जब चलती है तो मेट्रो के ट्रैक्स की वजह से आपको, मतलब मेट्रो के रेल्स पे जब आप देखते हो चलते टाइम पे आपको शोर बहुत कम नज़र आता है। और वहीं अगर आप जब देखते हो इंडियन रेलवेज़ को, वहाँ पे जब आप देखोगे तो आपको शोर बहुत ज़्यादा नज़र आता है पटरी की वजह से भी, मतलब जब वो एक, अ, रेल से दूसरी रेल पर शिफ्ट करती है, ठक ठक की आवाज़ आप लोगों को सुनाई देती होगी भाई, ठीक है। वो जो साउंड है बेसिकली जर्क की, एक रेल से दूसरी ले-, अ, रेल पे शिफ्ट करने की, तो उसकी वजह से आपको शोर भी सुनाई देता है। वो चीज़ यहाँ पे आपको दिखाई नहीं, अ, मतलब सुनाई नहीं देगी, नॉइस पोल्यूशन कम हो जाएगा, कॉन्टिन्यूटी टूटी नहीं ना, तो उसकी वजह से वो जर्क फील नहीं हुआ और उसकी वजह से यहाँ पर शोर भी नहीं होगा। तो बट ऐसा रिवेटेड जॉइंट्स में नहीं होता, उनमें आपको, अ, शोर थोड़ा ज़्यादा सुनाई देता है। कंपैरिजन किया गया बेसिकली यहाँ पे रिवेट्स और वेल्डिंग के बीच में, तो आपको कम नॉइस पोल्यूशन देखने को मिलता है अगर वेल्डेड जॉइंट्स यूज़ करते हो तो। यहाँ पे नेक्स्ट है हमारा because of the absence of splice plates, connecting angles, connecting angles, etc., the drawing detailing, the drawing detailing gets reduced by, uh, gets reduced there, thereby saving cost and time. ठीक है, देखो भाई अब कुछ एक्स्ट्रा स्प्लाइस प्लेट्स मतलब प्लेट्स वगैरह एक्स्ट्रा हमें कुछ यूज़ नहीं करनी, कुछ कनेक्टिंग एंगल्स नहीं लगाने, तो एक्स्ट्रा जो हमारी हेडेक जो थी वो हमारी सारी की सारी क्या हो गई, अवॉइड हो गई। अब मुझे ये जॉइंट तो करना ही था डिज़ाइन, इनके अलावा मुझे क्या करना पड़ता कि प्लेट्स जो स्प्लाइस प्लेट्स यूज़ करता उनका कनेक्टिंग एंगल्स यूज़ करता, उनका उनके लिए भी मुझे क्या करना पड़ता, डिज़ाइनिंग करनी पड़ती, उनकी भी मुझे ड्राइंग वगैरह डिटेलिंग मुझे करनी पड़ती। वो एक्स्ट्रा मटेरियल जो मुझे यूज़ करना था उसकी हेडेक जो है वो मेरी यहाँ पर ख़त्म हो गई। वेल्डिंग में ये सब कुछ यूज़ नहीं किया जाता तो इनका डिज़ाइन या उनकी ड्राइंग डिटेलिंग इन सब चीज़ों की ज़रूरत नहीं है, नहीं पड़ी तो क्या हो गया। देखो इन सब चीज़ों के लिए हमें आ, छोटे काम में तो आप लोगों को फील होता है कि इससे ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा, बट ये सब चीज़ें हम अगर बड़े लेवल पे देखते हैं तो इत, इतने ही मतलब कॉस्ट कटिंग से बहुत ज़्यादा डिफरेंस आपका नज़र आ सकता है। ठीक है, क्योंकि आपकी डॉक्यूमेंटेशन की, हैंडलिंग की और ड्राइंग डिटेल्स की, इन सब की कॉस्ट जो है वो बहुत ज़्यादा होती है, कंसिडरेबल होती है अगर हम बड़े प्रोजेक्ट्स की बात करें तो। तो वहाँ पर ये सब जो कॉस्ट है ये हमारी बच जाती हैं और इनको मेंटेन करने की, इनको बनाने की जो बनाने का जो टाइम है बेसिकली वो टाइम भी हमारा सेफ हो जाता है। तो टाइम और कॉस्ट दोनों की बचत होती है अगर मैं वेल्डिंग करता हूँ तो। तो काफ़ी एडवांटेजेस हैं वेल्डिंग की। नेक्स्ट देखिए भाई, the efficiency of efficiency of welded joint is welded joint is more than that of riveted joint, more than that of riveted joint. तो एफिशिएंसी हमारी क्या होती है, वेल्डेड जॉइंट की ज़्यादा होती है अगर मैं कंपेयर करूँ रिवेटेड जॉइंट से। क्यों ज़्यादा होगी भाई? क्योंकि यहाँ पर हमने पहले भी कंपेयर किया था इसको, ये देखो welded joints are more rigid. अब ज़्यादा रिजिड हैं तो लॉसेज इसके अंदर बिल्कुल ना के बराबर होंगे, लॉसेज नहीं होंगे तो एफिशिएंसी एकदम ज़्यादा मिलेगी, और वहीं फ्लेक्सिबिलिटी अगर आ गई तो लॉसेज बढ़ जाएंगे रिवेटेड कनेक्शन में, और लॉसेज बढ़ गए तो एफिशिएंसी ड्रॉप हो जाएगी। तो इसीलिए अगर मैं बात करूँ एफिशिएंसी की तो वेल्डेड जॉइंट्स की एफिशिएंसी हमें बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है रिवेटेड जॉइंट्स के कंपैरिजन में। तो बेसिकली ये हमारी सारी एडवांटेजेस थी। एक बार इसको नोट डाउन करिए, फिर इसके बाद देखते हैं डिसएडवांटेजेस क्या है हमारी यहाँ पे। जल्दी से नोट डाउन करो भाई, फिर इसको रब करके फिर हम देखते हैं डिसएडवांटेजेस। तो जल्दी से करो भाई, स्क्रीनशॉट लो। अब बात करते हैं हम यहाँ पे डिसएडवांटेजेस की।
ये आपका पूछा गया है भाई, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है ये एसएससी का 2009 का है शायद, तो 12 नंबर का क्वेश्चन पूछा गया था, तो उसके हिसाब से ही आपको यहाँ पे पॉइंट्स लिखने हैं। तो एटलीस्ट एक नंबर का एक पॉइंट तो आपको नज़र आना ही चाहिए भाई, ठीक है। या फिर मतलब एटलीस्ट 12 नंबर का है तो 11-12 पॉइंट्स या 10, एटलीस्ट 10 से ज़्यादा पॉइंट्स तो आपको मिला के इनके टोटल लिखने ही पड़ेंगे, ताकि आपको मार्क्स भी थोड़े मिल जाएं। अदरवाइज एग्जामिनर को लगेगा कि इस बच्चे ने तो मेहनत करी ही नहीं है, तो वो उस हिसाब से फिर मार्क्स देंगे। तो disadvantages, disadvantages of welded joints. अब डिसएडवांटेजेस की बात करते हैं तो सबसे पहली डिसएडवांटेज हमारी क्या आती है, देखिए, more skilled personnel are required for making weld in the metals. मतलब देखो, रिवेटिंग करने के लिए आपको उतनी ज़्यादा स्किल की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है, उसमें आपको सिर्फ नट बोल्ट जो है वो टाइट करने हैं, ठीक है। हाँ, मशीनों की ज़रूरत पड़ेगी, आप कह सकते हो कि थोड़ी बहुत आपको केयरफुली उनको करना है ताकि वो लूज़ ना रहे कुछ भी, बट उतनी स्किल की रिक्वायरमेंट नहीं है जितनी हमें यहाँ पे वेल्डिंग करते टाइम ज़रूरत पड़ेगी। वेल्डिंग हर एक इंसान से नहीं हो पाती, ठीक है, तो वेल्डिंग करने के लिए आपको स्किल्ड पर्सनल की ज़रूरत पड़ेगी जो आपकी वेल्डिंग में एक्सपर्ट होंगे, क्योंकि अगर वेल्डिंग आपने प्रॉपरली नहीं करी, गैप छोड़ दिया तो एफिशिएंसी रिड्यूस हो जाएगी। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, ज़्यादा से ज़्यादा स्किल्ड पर्सनल जो आपके पास होंगे, ठीक है, वेल्डिंग के लिए, उनको आपको यहाँ पे यूटिलाइज़ करना पड़ेगा, उनको यहाँ पे ये टास्क देना पड़ेगा, वो वेल्डिंग करेंगे। अदरवाइज सिंपल लेबर या सिंपल, अ, जो आपके पास एम्प्लॉयज़ होंगे वो नहीं कर पाएंगे, ठीक है, मतलब नॉर्मल स्किल्स के साथ जो होंगे। तो आपको एक्स्ट्रा स्किल्स जो हैं, जिनके पास अच्छी स्किल वाले होंगे, वही आपको यहाँ पे इन्वॉल्व करने पड़ेंगे। नेक्स्ट क्या है, तो ये आपके देखो ज़्यादा स्किल चाहिए तो महंगी भी पड़ेगी लेबर आपको, तो आपको और हर कोई नहीं कर सकता, तो ये एक डिसएडवांटेज है कि हर कोई इस चीज़ को नहीं कर सकता बेसिकली। नेक्स्ट क्या है, the inspection, the inspection of welded, welded joint is difficult and expensive.
is difficult and expensive. अब देखो यार, इसकी वेल्डिंग करने के बाद, वेल्डिंग करने की जो इंस्पेक्शन है, मतलब वेल्डिंग कर, कर दी मैंने, वेल्डिंग करने के बाद मैं अगर इंस्पेक्शन करने जाऊं कि क्या मैंने वेल्डिंग सही करी है या गलत करी है, तो वो बहुत डिफ़िकल्ट है और इसको आ, इसका प्रोसेस भी बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। मतलब इसको आप ऐसे समझिए, सपोज़ आप इसको ऐसे समझ सकते हो कि मैंने ये दो प्लेट्स जो हैं ये वेल्ड करी हैं, ठीक है। एक तो सपोज़ मैंने यहाँ पे वेल्डिंग कर दी, तो यहाँ पे सपोज़ ये वेल्डिंग हो गई, मैंने यहाँ पे कर दी और इधर वेल्डिंग कर दी मैंने, सपोज़ इतना मटेरियल यहाँ पे मैंने फिल कर दिया, क्लियर। तो ये जो बीच की जगह है, ठीक है, ये जो जगह बच गई, खाली गैप बच गया, ये क्या है यहाँ पे, या आपकी आ, सही वेल्डिंग ना करने की वजह से ये गैप बच गया, अदरवाइज गैप नहीं बचना चाहिए। यहाँ पे गैप बच गया तो इसका मतलब क्या हो गया कि आपकी एफिशिएंसी रिड्यूस हो जाएगी। तो या आपने सही अच्छी तरीके से वेल्डिंग नहीं करी, या फिर किसी और रीज़न से या किसी और तरीके से आपकी वेल्डिंग जो है वो सही नहीं ना करी गई हो। और अगर सपोज इस तरह से वेल्डिंग कर दी तो आप अगर इंस्पेक्शन करने भी जाओगे तो आप ये चीज़ यहाँ पर फिगर आउट नहीं कर पाओगे, बहुत डिफिकल्ट होगा आपके लिए कि अंदर इसके गैप बचा है या नहीं है, क्या वेल्डिंग मटेरियल पूरा अंदर तक फिल किया है, गैप पूरा फिल हुआ या नहीं हुआ मटेरियल के साथ। ये इंस्पेक्ट करना बेसिकली बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है वेल्डिंग के केस में। बट अगर मैं रिवेट्स की बात करूँ तो रिवेट्स में मैं इंस्पेक्शन आसा, आसानी से कर सकता हूँ, मैं वहाँ पे जाके चेक कर सकता हूँ क्या मेरे रिवेट्स जो हैं वो प्रॉपरली टाइट टाइटेंड है या नहीं है, लूज तो नहीं रहा कोई, तो वो चीज़ वहाँ पे इंस्पेक्शन जो है वो थोड़ी ईजी हमारी होती है। नेक्स्ट जो है हमारा यहाँ पे वो है disadvantage, the heat generated the heat generated during the welding process welding process may distort the connecting members. तो ये तो खैर आप लोगों ने सबने देखा भी होगा कि जब भी हम वेल्डिंग करते हैं तो उस वेल्डिंग करते टाइम बहुत ज़्यादा हीट वहाँ पे जनरेट होती है। आपने देखा भी होगा वेल्डिंग हम नेकेड आई से नहीं करते, देख भी नहीं सकते हम बेसिकली। वो भी आप कह सकते हो कि ये आ, एक डिसएडवांटेज में आ सकती है कि हमारी आइज़ के लिए, ह्यूमन हेल्थ के लिए भी ये डेंजरस है बेसिकली। तो वो भी हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि आइज़ तक को इतना अफेक्ट कर सकती है कि हमारी जो आई साइट है तो उसका भी लॉस हो सकता है। तो इतनी हीट जनरेट होती है कि जो वेल्डिंग प्रोसेस करते टाइम पर इतनी हीट जनरेट होती है कि जो मेंबर्स हैं वो भी कनेक्टिंग मेंबर्स हैं वो डिस्टोर्ट हो सकते हैं, उनकी शेप चेंज हो सकती है। मतलब अगर मैं यहाँ पे इन दो, अ, पर्टिकुलर एलिमेंट्स की यहाँ पे वेल्डिंग कर रहा हूँ तो यहाँ पर वेल्डिंग करते टाइम पर इतनी ज़्यादा हीट जनरेट हुई कि हो सकता है कि इस मेंबर की जो शेप है थोड़ी बहुत, क्योंकि गर्म होने के बाद आपका मेंबर क्या हो जाएगा, सॉफ्ट हो जाएगा, और सॉफ्ट होने की वजह से उसकी शेप आसानी से डिस्टोर्ट हो सकती है, चेंज हो सकती है, ठीक है। तो ये हो सकता है कि हमारा थोड़ा सा ऐसे हो जाए मेंबर, तो ये हमारी थोड़ी सी इसकी शेप यहाँ पर इतने मेंबर की शेप क्या हो गई, डिस्टोर्ट हो गई, या हो सकता है किसी और, अ, शेप में चेंज हो जाए या कुछ भी इसके अंदर चेंज आ जाए। तो इसकी जो नेचुरल शेप थी वो क्या हो गई, अब डिस्टोर्ट हो गई, मतलब चेंज हो गई, ख़राब हो गई, ठीक है, डिस्टर्ब हो गई यहाँ पर। तो ये जो चेंज आया था किसकी वजह से आया था, एक्सट्रीम हीट की वजह से, बहुत ज़्यादा हीट निकलने की वजह से वेल्डिंग प्रोसेस के टाइम पे। तो उसका हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा ध्यान रखना पड़ता है कि टेम्परेचर इतना ज़्यादा ना कर दें यहाँ पे कि हमारा जो मेंबर है वही डिस्टोर्ट हो जाए, जो कनेक्टिंग मेंबर जो जोड़ना था वही क्या हो गया, डिस्टोर्ट हो गया, तो जोड़ने का कोई फ़ायदा नहीं बचेगा फिर, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्या है यहाँ पे point, disadvantage, welded joints are, welded joints are more prone for, more prone for brittle failure as compared to other joints, as compared to other joints. तो बेसिकली हमारे जो वेल्डेड जॉइंट्स होते हैं वो ब्रिटल फेलियर के ज़्यादा प्रोन होते हैं, मतलब ब्रिटल फेलियर होने के चांसेस इसमें ज़्यादा होते हैं। ये चीज़ तो हमने वेल्डिंग, आ, जब हमने देखा था तो वेल्डिंग से भी सीखी है, या पता है हमें कि वेल्डिंग की स्ट्रेंथ जो है मैं किसमें मान के चलता हूँ, शीयर में। तो जब शीयर फेलियर होगा इसके अंदर तो वो, आ, बोल्ट्स में और, आ, इसमें जब हम बात करते हैं वेल्डिंग की, सॉरी, तो जब वेल्डिंग की बात करते हैं तो शीयर फेलियर हमारा कैसे एकदम से इसके अंदर, आ, ब्रिटल फेलियर नज़र आता है, ठीक है। इसके अंदर हम यील्डिंग, आ, परमिट नहीं करते, ठीक है, यील्डिंग परमिट नहीं होती इसके अंदर, इसके अंदर हम ब्रिटल फेलियर देखने को मिलता है हमें, और स्ट्रेंथ भी जो है वो इसकी ब्रिटल की तरह ही हम लेके चलते हैं। तो ब्रिटल फेलियर और ब्रिटल फेलियर हम कभी भी नहीं चाहते कि हमारे मेंबर में ब्रिटल फेलियर हो, क्योंकि ब्रिटल फेलियर आपका सडनली होता है, एकदम से होता है, हमें कोई भी मौका नहीं मिलता कि हम अपने मेंबर को ठीक कर सकें या इसको अवॉइड कर सकें, एकदम से होता है और इसमें आपका लॉस बहुत ज़्यादा होता है, अ, ह्यूमन लाइफ का भी और आपके, अ, मनी या आप कह सकते हो कि मटेरियल का भी जो लॉस है बहुत ज़्यादा होता है। तो वो जो है हम अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, बट, अ, एक, अ, आप कह सकते हो कि इसकी प्रॉपर्टी है कि वेल्डिंग हमारी जो है वो जनरली ब्रिटल, अ, फेलियर पे ही फेल करती है, पैटर्न से फेल करती है, ब्रिटल से।
और यहाँ पे आप एक नेक्स्ट जो हमारी यहाँ पे डिसएडवांटेज लिख सकते हो कि human health is also exposed, human health is also, कह सकते हो आप human health is also affected with the use of welding. The maximum impact is on eyes. Maximum impact can be seen on eyes. ठीक है, ये हम लोगों को भी पता है कि भाई ह्यूमन हेल्थ जो है वो बहुत ज़्यादा एक्सपोज्ड होती है, या आप कह सकते हो कि बहुत ज़्यादा डेंजर में रहती है कि जब हम वेल्डिंग कर रहे होते हैं। ठीक है, तो और सबसे ज़्यादा तो हमारी आँखें रहती हैं। अगर मैंने सपोज़ बिना चश्मे के वेल्डिंग कर दी तो मेरी आई साइट भी पूरी तरीके से लॉस हो सकती है, मैं अंधा या ब्लाइंड बेसिकली हो सकता हूँ। तो बहुत आपको केयरफुली ये चीज़ करनी होती है क्योंकि बहुत प्रीशियस लाइफ होती है हमारी, तो उसको हम एक वेल्डिंग की वजह से गंवा नहीं सकते या कोई भी ऑर्गन फेल नहीं करवा सकते। तो बेसिकली ये एडवांटेज और डिसएडवांटेज हमने यहाँ पे देख लिए हैं वेल्डेड जॉइंट्स की। और इसके अलावा भी बहुत सारे आपके एडवांटेज और डिसएडवांटेजेस आपके दिमाग में हो सकती हैं, तो वो भी आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो जितना भी आपके दिमाग में कंटेंट आता है। ऐसा नहीं है कि आपको लिखते ही जाना है, बट आपको थोड़ा लिमिटेड वे में और एक बिल्कुल बेस्ट कॉम्पोजिशन में उसको प्रेजेंट करना है ताकि आपके मार्क्स भी ना कटे और आपका टाइम भी लूज़ ना हो। क्लियर? तो टाइम और मार्क्स दोनों को आपको साथ लेके चलना है। तो जितने मैक्सिमम पॉइंट्स हमें यहाँ पे अभी देखने को मिले थे वो हमने यहाँ पे लिख लिए। इसके अलावा भी अगर आपके दिमाग में दो चार पॉइंट एक्स्ट्रा आते हैं तो आप यहाँ पे लिख सकते हो। ये जस्ट एक थोड़ा पैटर्न हमने देखा कि हाँ इस तरह से हम इसको लिख सकते हैं, ये, ये इसके पॉसिबल एडवांटेज और डिसएडवांटेज हो सकती हैं। क्लियर? बाकी का देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। Thank you.